अनिल कपूर के द्वारा होस्ट किए जाने वाले reality show Bigg Boss OTT 3 की जबरदस्त शुरुआत हो चुकी है। Bigg Boss OTT 3 के घर में अब काफी कंटेस्टेंट्स भी पहुंच चुके हैं। अब इमली फेम एक्टर Sai Ketan Rao की भी बिग बॉस के घर में एंट्री हो चुकी है, जो कि अनिल कपूर से मिलकर काफी ज्यादा खुश और एक्साइटेड दिखाई दिए। लेकिन जैसे ही Sai Ketan Rao की बिग बॉस के स्टेज पर एंट्री होती है, वो काफी ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं। Sai Ketan Rao अपने पास्ट के बारे में भी बताते हुए नजर आए कि किस तरीके से उन्होंने हमेशा खुश रहने की एक्टिंग की और अपनी फैमिली की सारी प्रॉब्लम्स को हमेशा छुपाया है। इसके पीछे की वजह का भी खुलासा Sai Ketan Rao ने अब बिग बॉस के स्टेज पर किया। जी हाँ, Sai Ketan Rao ने बताया कि कभी भी उनके पास फादर फिगर कोई भी नहीं रहा है, जिसके चलते उन्हें काफी सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा। साई ये भी बताते हुए नजर आए कि उनकी मदर जो है वो उनकी लाइफ का बहुत ही बड़ा पार्ट है और वो उनसे ही इंस्पायर होते हैं। वेल, यहाँ पर आपको बता दें, Sai Ketan Rao के बाद बिग बॉस के स्टेज पर एंट्री होती है अगली कंटेस्टेंट Munisha Khatwani की, जो कि फेमस एक्ट्रेस साथ ही साथ सेलिब्रिटी टैरो कार्ड रीडर भी हैं। अनिल कपूर मुनीषा से मिलकर काफी ज्यादा खुश दिखाई देते हैं। वेल, यहाँ पर बिग बॉस के स्टेज पर मुनीषा Sai Ketan Rao का टैरो कार्ड रीडिंग भी करती हुई नजर आई, जहाँ पर वो बता रही होती हैं कि अभी उनकी किस्मत बहुत ही ज्यादा अच्छी है और वो स्ट्रगल पर बिलीव करते हैं और उनका कॉन्फिडेंस ही उन्हें यहाँ तक लेकर आया, वो सेल्फ बिल्ट इंसान है। वहीं मुनीषा ये भी कहती हुई नजर आई कि बिग बॉस के घर में Sai Ketan Rao को उनका सच्चा प्यार तो नहीं मिलने वाला है। वेल, आपका Sai Ketan Rao और Munisha Khatwani की बिग बॉस पे एंट्री पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।